जय हिंद दोस्तों, मैं नवीन शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सब एकदम अच्छे हैं, एकदम बेहतरीन हैं। एक बार सारे प्यारे दोस्त बताएंगे आप सब कैसे हैं। पारुल चौहान, प्राची पंडित, मजहर अब्बासी, विनय कुमार, उपेंद्र कुमार, शिवानी सैनी, अंशिका चौधरी RWA, नवीन भैया की छोटी सिस्टर, सभी प्यारे दोस्तों का बहुत स्वागत है। और प्यारे बच्चे, आज हमारी मतलब अगर बात करें, हम बात करते हैं मतलब मुख्य आपके जो टॉपिक्स थे, कॉमन टॉपिक्स, तो कॉमन टॉपिक्स हम आज की क्लास में अपने एंड कर रहे होंगे। इसके बाद आपके आएंगे कि जो आपके मान के चलो हमने क्वेश्चन किए थे कि प्रमुख बांध हो गए, इंपॉर्टेंट डैम हो गए, जलाशय हो गए, प्रमुख झील है जिनसे एसएससी क्वेश्चन पूछती है, ठीक है। इसके बाद हमारा प्रमुख योजनाएं हैं, ऐसे टॉपिक हैं। और बाकी आप लोगों का जो सजेशन है वो सभी काउंट कर लेंगे और आज आप एक बार बता देंगे वीडियो के बाद में, ठीक है। कोई भी और टॉपिक है जो बहुत महत्वपूर्ण है, कभी ऐसा हो, हालांकि बचेगा नहीं ऐसे, फिर भी एक बार टैली कर लेंगे कि आप लोगों को क्या आइडिया और मेरा क्या आइडिया, ठीक है। तो आज हम पढ़ने वाले हैं किसको, defense and technology को, रक्षा एवं प्रौद्योगिकी को, ठीक है। तो अभी शुरू करेंगे प्यारे दोस्त। तो विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी की अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले हम आते हैं भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति पर। कौन सा? जो भाई अंतरिक्ष अनुसंधान से क्या मतलब होता है? अनुसंधान से मतलब होता है रिसर्च। तो किसी भी चीज़ के लिए सबसे पहले रिसर्च होंगी, तभी कोई चीज़ आगे बढ़ पाएगी। तो भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति, Indian National Space Research Committee का गठन कब हुआ था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कब गठन हुआ था? 1962। क्या बोलेंगे? 1962 में गठन हुआ था। ओके, हाँ, टेम्पल होंगे, टेम्पल कल की क्लास में हम लोग उसको कर रहे होंगे, नॉर्थ और साउथ के टेम्पल्स को बांट के कर, ठीक है। कब हुआ है इसका इंडियन, आप वीडियो के बाद में सजेशन देना, मैं आप सब लोगों का सजेशन देख लूंगा। अभी लाइव में कोई बोलेगा तो उसका सजेशन नहीं देखेंगे। Indian National Space Research Committee formation कब हुआ है? 1962 में। अध्यक्ष कौन थे इसके? चेयरमैन थे डॉक्टर विक्रम साराभाई, जिनको हम बोलते हैं भारतीय अंतरिक्ष विज्ञान के जनक, father of Indian space science. तो he is the father of Indian space science, आप कहेंगे विक्रम साराभाई। अच्छा, विक्रम साराभाई से जुड़ा हुआ एक क्वेश्चन मैंने बताया था, इनकी वाइफ थी। मेरा क्वेश्चन आपसे है, विक्रम साराभाई जी की जो पत्नी थी उनको आप कैसे जानते हैं कि वो एक प्रसिद्ध लेखिका रही हैं, भारत की एक प्रसिद्ध राजनीतिक रही हैं, या भारत की एक प्रमुख अर्थशास्त्री रही हैं, या फिर भारत की एक शास्त्रीय कलाकार रही हैं? तो आपने सुना है कभी नाम मृणा मृणालिनी साराभाई जी का? वो इन्हीं की वाइफ थी। क्या बोलोगे? मृणालिनी साराभाई। वेरी गुड, बहुत शानदार। सबसे पहले आंसर आया नितिन मौर्य जी का, बहुत बढ़िया। आगे आएंगे।
इसी के पुनर्गठन करके किसको, इसी का और किसका, जो आपका Indian National Space Research Committee था, आईएनएसआरसी जो था, इसी को बना दिया गया क्या, इसरो। क्या बना दिया गया, इसरो बना दिया गया। तो इसी का पुनर्गठन करके 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर, बहुत महत्वपूर्ण है, बार बार पूछा भी जाता है, इसरो का गठन किया गया। ठीक है, इसरो आप जानते हैं इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, क्या बोलेंगे, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। आगे आते हैं, अब आते हैं इसरो का जो हेडक्वार्टर है वो कहां पर है, वो बंगलौर में है, कर्नाटक। तो समझ रहे हैं आप, जो मैंने बोला आईएनएसआरसी, उसका गठन हुआ 62 में, उसी को प्यारे बच्चे क्या करके मॉडिफाई करके हम लोगों ने बनाया 1969 में इसरो। ठीक है, ये प्रोग्रामिंग किसकी थी, इसके लिए कौन व्यक्ति था सबसे ज्यादा काम कर रहे थे, वो थे विक्रम साराभाई। ठीक है, 1962 बता रहा हूं मैं आपको। लेकिन अगर हम बात करें प्यारे बच्चे किसकी, कि आपका बन गया इसरो कब, 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को, और हेडक्वार्टर कहाँ था इसका, बंगलुरु में। अब इंपोर्टेंट है, इसरो के जो पहले अध्यक्ष बने वो विक्रम साराभाई बने। ठीक है, दो ही साल प्यारे बच्चे ये अध्यक्ष रहे थे, 1969 से 1971। रहस्यमयी मौत है इनकी, जिसका आज तक कोई खुलासा नहीं है। आप लोगों ने सुनी है ये बातें कभी, जानते हैं आप? भारत के स्पेस जो कार्यक्रम था, विक्रम साराभाई हुए, जो एटॉमिक एनर्जी के फादर थे हमारे होमी जहांगीर भाभा। मतलब किसी देश को सशक्त बनाने में इन चीज़ों का सबसे बड़ा योगदान होता है, टेक्नोलॉजी का और आपका पावर का। तो ऐसे ही दो लोगों के बारे में आज तक ये खुलासा नहीं है कि इन लोगों की जो संदिग्ध हत्याएं हुई, ये जो कुछ भी हुआ, मतलब उसका खुलासा नहीं हो पाया कि किस तरह से ये हुआ, चाहे वो विक्रम साराभाई हों, चाहे वो होमी जहांगीर भाभा हों, या 1999 का प्यारे बच्चे आप सब जानते होंगे एस श्रीनिवास जो V double S C Vikram Sarabhai space centre के आपके डायरेक्टर थे, उनका भी कुछ पता नहीं चला। ऐसी आपने देखा वो एक अभी माधवन जी ने एक मूवी बनाई थी, बड़ी चर्चित रही, जिसका वो नंबी नारायण जी कैरेक्टर है उसमें, नम रॉकेट रॉकेटरी देखी होगी तुम में से कितने लोगों ने देखी है। तो उसमें वही चीज़ें दिखाई गई हैं कि ऐसा हमारे देश में कई बार हुआ है कि जिन लोगों ने देश को बहुत मजबूत बनाने की कोशिश की है, उनके पीछे विदेशी ताकतों के हाथ बताए गए हैं कि इन विदेशी ताकतों ने, जैसे कि नासा हुआ, आपका अमेरिका से हुआ, या बहुत सारी जगह से संदेह की स्थिति में आरोप लगाए जाते हैं कि इन्होंने किया।
अच्छा, इतनी बात समझ गए कि इसरो की स्थापना कब हुई है आपकी? 1969 में। अब आते हैं अंतरिक्ष आयोग, मोस्ट इंपोर्टेंट, अंतरिक्ष आयोग की स्पेस कमीशन की स्थापना कब हुई है? 1972 में। और ये कब हुई है? बाद में, विक्रम साराभाई के बाद में। अंतरिक्ष विभाग इसी अंतरिक्ष आयोग में बनाया गया 1972 में। और विक्रम साराभाई क्या बोलेंगे? अंतरिक्ष केंद्र, ये थोड़ा पहले हो गया। तो विक्रम साराभाई स्पेस जो सेंटर है इसी को बोलते हैं वी एस एस सी, जो मैं नाम ले रहा था अभी श्रीनिवास जी का 1999, V S S C Vikram Sarabhai space centre की स्थापना कब हुई? 1960। और इसका पुराना नाम क्या था? थुम्बा प्रक्षेपण केंद्र, जो थुम्बा लॉन्च सेंटर था। तो अब तक मैंने आपको क्या बताया प्यारे बच्चे? अंतरिक्ष जो आपका प्यारे बच्चे आयोग है, स्पेस कमीशन 1972 है, डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस 1972 है, और आपका विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर 1963 है, और आपका इसरो कब का है? 1969 का है। और उससे पहले क्या हुआ हमारा, क्या बोलेंगे, उससे भी पहले हम लोगों ने बोला 1962 में आपका Indian National Space Research Committee की स्थापना हुई, आईएनएसआरसी की स्थापना हुई। ठीक है, इतनी बात में कोई दिक्कत आ गया। आप लोग बार बार सुनते होंगे कि इस रॉकेट को भेजा गया श्रीहरिकोटा से, सुना है नाम? यस, बिल्कुल सुना होगा। श्रीहरिकोटा पूछा जाता है, श्रीहरिकोटा में जो प्रक्षेपण स्थल है वो किस राज्य में है? तो किस राज्य में है? आंध्र प्रदेश। और एसएससी पूछ चुकी है आंध्र प्रदेश के किस जिले में, समझ रहे हैं? तो आंध्र प्रदेश के किस जिले में है प्यारे बच्चे? आप कहेंगे कि नेल्लोर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। इसी का नाम रखा गया किसके नाम पर? सतीश धवन जी के नाम पर। सतीश धवन जी की अगर बात करें तो इनकी भी मौत के पीछे रहस्यमयी कारण बताए जाते हैं। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र, इसका नाम प्यारे बच्चे क्या, स्थापना 1969, याद रखेंगे। कोई दिक्कत है? सर आवाज कम आ रही है? अभी आवाज ठीक आ रही है भैया बताएंगे? अभी आवाज मेरी ठीक है आप लोगों के? एक बार बोलेंगे तो क्या बोलेंगे? श्रीहरिकोटा, जिसका नाम किस नाम से जानते हैं हम? सतीश धवन, सतीश धवन के नाम से जानते हैं, 1969 का है। ठीक है, इतनी बात में कोई दिक्कत? अब्दुल कलाम द्वीप, अब्दुल कलाम द्वीप ये हमारा यहाँ से सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है, ये आप देख सकते होंगे, रॉकेट है, रॉकेट के माध्यम से। रॉकेट का जानते हो आप रॉकेट कैसे काम करता है? एक बार थम्स अप करें। क्या आप जानते हैं कि रॉकेट कैसे काम करता है? नहीं जानते तो इसके लिए तो फिर आपको अलग से सीखना होगा बहुत। यूट्यूब पे आप एक बार देखना कि रॉकेट कैसे काम करता है, तो कोई अच्छा लेक्चर आएगा, है ना। कोई भी देखोगे तो समझ जाओगे एटलीस्ट, नहीं है तो आपको पता होना चाहिए, चीज़ें जाननी चाहिए।
अब्दुल कलाम द्वीप, इसका पुराना नाम क्या है? व्हीलर द्वीप था। और व्हीलर द्वीप का नाम बदल करके क्या कर दिया गया? तो व्हीलर द्वीप का नाम बदल करके अब्दुल कलाम द्वीप कर दिया गया, ठीक है। और कहाँ पर है? उड़ीसा में। जो न्यूटन के तीसरे नियम के अनुसार चलता है, वो तो ठीक है <laughs> कि ऊर्जा अगर इतना तो इसके विपरीत जाएगा, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम लगता है। लेकिन रॉकेट मतलब आ, कैसे होते हैं, लिक्विड फ्यूल्स क्या होते हैं, आपका सॉलिड फ्यूल्स क्या होते हैं। जैसे लिक्विड फ्यूल्स की बात करते हैं हम, लिक्विड फ्यूल्स पे हमारे सॉलिड फ्यूल्स क्या होते हैं, इन पर कौन से काम करते हैं, ये जानना थोड़ा सा ठीक है, जान पाओगे। वापस आएंगे, थोड़ा सा जानते हैं, हाँ थोड़ा ही जानो, कोई दिक्कत नहीं है, विशेष रुचि हो तो ज़्यादा जान लेना। आगे आएंगे। अंतरिक्ष में भारत की अगर हम बात करें तो क्या बोलेंगे? राकेश शर्मा अंतरिक्ष गए थे कब? राकेश शर्मा अंतरिक्ष गए प्यारे दोस्त आपका 3 अप्रैल 1984 को। ये पहले भारतीय हैं। वापस आ गए ये 11 अप्रैल को। और किससे गए थे? बड़े इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बात है कि कौन से अंतरिक्ष यान से गए, तो सोयूज टी इलेवन से गए थे। किससे? सोयूज टी इलेवन से। और जब भारत ने अंतरिक्ष में किसी व्यक्ति को भेजा तो हम कौन सा देश बने थे? चौदहवां देश। और ये यात्री कौन से बने थे? एक सौ उनतालीसवें यात्री बने थे। तो अंतरिक्ष में मानव भेजने वाला चौदहवां देश था भारत। अंतरिक्ष में, चंद्रमा मत जोड़ लेना इसमें कभी, अंतरिक्ष स्पेस में, किसी एक पार्टिकुलर जगह नहीं, स्पेस में। और यात्री कौन से थे? राकेश शर्मा, ये एक सौ उनतालीसवें यात्री थे, ठीक है। आगे आएंगे। तो किससे गए? सोयूज टी इलेवन से गए थे। अच्छा, फिर बात आती है भारत में ये गए तो जी विश्व में पहले कौन गया था? तो दुनिया में अंतरिक्ष में जाने वाले पहले कौन है? 1961 में गए रूस के यूरी गागरिन। कौन गए? रूस के यूरी गागरिन गए। तो दिक्कत, विश्व में पहले अंतरिक्ष कौन है अंतरिक्ष यात्री? वो है यूरी गागरिन। और ये कहाँ के हैं? यूनाइट, क्या बोलेंगे, यूएसएसआर के, जिसको 1991 के विघटन के बाद हम किस नाम से? रूस के नाम से जानते हैं, ठीक है। 1961 में गए। अब यहां पर साइड में लिखा हुआ आप देख सकते हैं, यूएसए के जो अंतरिक्ष यात्री हैं उनको एस्ट्रोनॉट्स, ऐसे कॉमन क्वेश्चन आपको रीजनिंग में तो मिल ही जाते हैं, एनालॉजी में देख देगा ऐसे, चीन टाइकोनॉट्स और रूस पूछ लेगा क्या रिलेशन है रूस से। और जीएस में भी पूछा जाता है कि चीन के अंतरिक्ष यात्रियों को क्या कहा जाता है, भारत के अंतरिक्ष यात्रियों को क्या कहा जाता है? व्योमनॉट कहा जाता है, ठीक है, क्योंकि व्योम हिंदी का एक शब्द है जो आकाश का पर्यायवाची होता है। पर्यायवाची समझते हो? जो शब्द एक दूसरे के स्थान पर इस्तेमाल होते हैं, तो क्या बोलेंगे कि ये आपका पर्यायवाची शब्द है व्योम। टाइको चीन का है, रूस का कॉस्मो है और यूएसए का एस्ट्रो है, ठीक है। कोई दिक्कत? आगे चले।
अब बात आती है पहली भारतीय महिला कौन है? पहली भारतीय महिला, पुरुष समझ गए, अंतरिक्ष यात्री तीन अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी सोयूज इलेवन से गए आपका, और वो भारत की बात है इसीलिए हम बात कर रहे हैं। और विदेश में कौन है? यूरी गागरिन है। यूरी गागरिन किससे गए आपका, क्या बोलेंगे? यूरी गागरिन गए आपका रूस से उन्नीस सौ इकसठ में, ठीक है, सबसे पहले हैं। कल्पना चावला ये भारतीय मूल की थी और कोलंबिया अंतरिक्षयान घटना मैक्सिमम बच्चे जो नाम जानते होंगे, अमेरिका के तरफ से गई और ये कोलंबिया अंतरिक्षयान घटना एक फरवरी दो हज़ार तीन की है। मतलब वो अंतरिक्ष से भारत में, भारत बोलो सॉरी, दुनिया में यानी पृथ्वी की कक्षा में जब वो प्रवेश कर रहा था आपका अंतरिक्षयान, तो उस समय क्या हो गया, वो क्रैश हो गया, ठीक है। तो ये कब की घटना है? दो हज़ार तीन की है, पहली भारतीय महिला। लेकिन मैं बात करूं विश्व की पहली महिला कौन है? वैलेंटिना टेरेश्कोवा, ये रूस की है भैया, नाइनटीन सिक्सटी थ्री में गई थी। ये कहाँ की हैं? ये रूस की हैं, वैलेंटिना टेरेस्कोवा। तो पहली महिला क्लियर है और पहले पुरुष क्लियर है। एक बार आंख बंद करके बोले, क्या बोलोगे कि भैया नाइनटीन सिक्सटी वन यूरी गागरिन विश्व में, भारत में बात करें तीन अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी कौन है? राकेश सर। महिलाओं में बात करें एक फरवरी दो हज़ार तीन कौन है? कल्पना चावला है। और अगर पूरे विश्व की बात करें तो कौन है? वैलेंटिना टेरेस्कोवा है, रूस की हैं। कब गई? उन्नीस सौ तिरसठ में नियुक्त हो गई थी। मतलब जैसे उन्नीस सौ इकसठ में यूरी गागरिन गए रूस के, तो बासठ में किसी महिला को भेजने के लिए उन्होंने विंग बनाई, विंग बनाई तो उन्नीस सौ तिरसठ में फिर इनको भेज दिया था, ठीक है। अच्छा, दुनिया का अंतरिक्ष में जाने वाला पहला उपग्रह, इसका मतलब हुआ बगैर व्यक्ति के गया होगा, क्योंकि अंतरिक्ष में पहला व्यक्ति कौन है? वो तो नाइनटीन सिक्सटी वन में गए। यहां हम बात करेंगे स्पुतनिक वन यूएसएसआर ने जो भेजा, ये आपका उन्नीस सौ सत्तावन में भेजा, ये पहला है, दुनिया का पहला, ठीक है। कहां का था? रूस का था। दुनिया का पहला उपग्रह समझ गए। लेकिन हम बात करें भारत का पहला उपग्रह कौन सा था, इंडिया का पहला सैटेलाइट कौन सा बना, ठीक है, इंडिया का पहला सैटेलाइट कौन सा बना, और ये इंग्लिश में आएगी इस बार तुम्हारी सैटेलाइट की स्पेलिंग, लिख लो इसको। <laughs> भारत का पहला उपग्रह बना आर्यभट्ट। आर्यभट्ट को कब भेजा हमने? उन्नीस अप्रैल उन्नीस सौ पचहत्तर। और ये एसएससी का एक फेवरेट क्वेश्चन है, भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट को कब छोड़ा गया था? क्या बोलोगे? उन्नीस अप्रैल नाइनटीन सेवेंटी फाइव को। इसकी मदद हमने ली थी यूएसएसआर की, ठीक है, और कॉस्मोस थ्री एम द्वारा भेजा गया, सोवियत संघ के द्वारा। कौन सा ये कॉस्मोस थ्री क्या है? तो ये लॉन्चिंग के लिए हो गया ना, जो लेकर के जाएगा, तो वो कौन है? वो कॉस्मोस थ्री था। जैसे कि वो सैटेलाइट है, इसको किसी के थ्रू भेजा गया होगा ना यहाँ पर, ये देखो इस पे लिखा हुआ भी है आर्यभट्टम।
भारत का दूसरा उपग्रह कौन सा है जो आपका पहुंचा? उसका नाम है भास्कर, 7 जून 1979। तो पहला कौन है? पहला था हमारा आर्यभट्ट, 1975 में गया 19 अप्रैल को, और ये गया 7 आपका जून 1979 को। ठीक है, कौन? भास्कर। दिक्कत? हाँ, भास्कर सीरीज नहीं है। <laughs> चलो भाई, भारतीय भूमि से भारतीय प्रक्षेपण यान द्वारा प्रक्षेपित प्रथम भारतीय उपग्रह 18 जुलाई 1980 श्रीहरिकोटा से एस एल वी थ्री द्वारा। तो दिक्कत, ये भी इंपॉर्टेंट बात हो गई। भारत का पहला संचार उपग्रह जो कम्युनिकेशन के लिए था वो कौन सा था? भारत का वो एप्पल था। समझ रहे? कम्युनिकेशन के लिए भारत के द्वारा भेजा गया पहला सैटेलाइट कौन है? तो क्या बोलेंगे? एप्पल खाने वाला एप्पल नहीं, एप्पल क्या है आपका? ये एक सैटेलाइट का नाम है। ये क्या है? सैटेलाइट का। 1981 में हमने भेजा था इसको। हमने का मतलब <laughs> हमारे वैज्ञानिकों ने, देश के जो साइंटिस्ट थे। ठीक है, आगे चलेंगे। और ये बात भी आपके जानने के लिए ज़रूरी है कि वैज्ञानिक वास्तव में सबसे भाई अजीब, आप कहेंगे तो लगेगा कि भाई ऐसा लगता है कि पता नहीं क्या कह रहे हैं जी, लेकिन वो एक अल्टीमेटम माइंड होता है, अल्टीमेटम, अल्टीमेट माइंड एकदम। इसरो ने भारत की पहली अंतरिक्ष वेधशाला, मतलब हमने अंतरिक्ष में भी वेधशाला बनाई। अब ये मत पूछने लगना कौन से गांव में बनाई जी, ठीक है। तो क्या बोलोगे, भारत की पहली अंतरिक्ष वेधशाला कब स्थापित हुई? अंतरिक्ष मतलब यानी अंतरिक्ष संबंधी कामों को करने के लिए एक स्टेशन हमने बनाया 2015 में, ठीक है। Boys of defence, I love you, Manju Yaduvanshi, coat pant पहन का आ गया बेटा वो। इसरो को 2014 में शांति के लिए इंदिरा गांधी पुरस्कार, समझ रहे? इसरो को इसरो को 2014 में शांति के लिए इंदिरा गांधी पुरस्कार कब मिला? <laughs> कब मिला है? 2014 में। सारी चीजों को एक बार सोचें, अब तक हमने क्या पढ़ा, एक बार इमेजिन करेंगे कि हमने पढ़ना शुरू किया आपका भारत का जो बच्चे परमाणु कार्यक्रम जनक था, उसमें सबसे महत्वपूर्ण बात आती है विक्रम साराभाई उसके फादर हैं, जिनकी वजह से हमारा इसरो बन पाया 1969 में। फिर मैंने आपको बताया अंतरिक्ष विभाग से लेकर के आपका जो उसमें आपका विज्ञान विभाग भी बना वो 1972 के हैं, ठीक है। उन्नीस हमने विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर को पढ़ा, जो कहाँ है आपका, क्या बोलेंगे, विक्रम साराभाई, इसका पुराना नाम तो थुम्बा, उसको बोलते हैं थुम्बा प्रक्षेपण केंद्र, थुम्बा लॉन्च सेंटर। उसके बाद हम आगे आए प्यारे बच्चे, क्या बातें मैंने आपको बताई कि भारत के नागरिकों में सबसे पहले अगर हम बात करें अंतरिक्ष जाने वाले 1984, फिर राकेश शर्मा, फिर यूरी गागरिन की बात हमने की, कल्पना चावला की बात हमने की, वैलेंटीना टेरेस्कोवा की बात हमने की। दुनिया के उपग्रहों में अगर हम बात करते हैं सबसे पहले रूस का, भारत की हमने बात की तो 19 अप्रैल 1975 कौन गया आपका, कौन बोलेंगे भैया जी, हमारी तरफ से गया आर्यभट्ट, ठीक है। रूस की मदद से हमने छोड़ा उसको 1975 में, और उसके बाद भास्कर, ठीक है। आगे उपग्रह के प्रकार, ये सैटेलाइट कितने प्रकार के होते हैं, और यहाँ पर दो चीजें आपकी परीक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण हैं। एक तो इनके फुल फॉर्म बहुत पूछे जाते हैं, पहली चीज ये कॉमन चीज, निम्न भूकक्षीय कक्षा, निम्न भूकक्षीय इसका मतलब है लो अर्थ ऑर्बिट सैटेलाइट, इसका मतलब है 200 से 600 किलोमीटर ऊंचाई पर आपको कोई प्रक्षेपण करना है, कोई आपको लॉन्च करना है कि इसको इतनी ऊंचाई पर रखेंगे, उसके लिए हम किसका यूज करेंगे, लो अर्थ ऑर्बिट सैटेलाइट का इस्तेमाल करेंगे। सौर तुल्यकालिक उपग्रह का इस्तेमाल कब होता है, जब 500 से 1000 किलोमीटर ऊंचाई पर आपको इसको सेट करना हो, ठीक है, वो होता है सन सिंक्रोनस ऑर्बिट सैटेलाइट। भूतुल्यकालिक उपग्रह जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट होता है, और ये बड़ा पूछा जाता है साइंस में, आप लोगों ने देखा होगा, जो जानते हैं इस प्रश्न से परिचित हैं वो एक बार थम्स अप करें कि जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट भूतुल्यकालिक उपग्रह जिसको हम कहते हैं, उसको कितनी ऊंचाई पर सेट किया जाता है, कितनी ऊंचाई पर वो परिक्रमण करता है, ये प्रश्न आपने देखा। तो 36,000 किलोमीटर इसकी रेंज होती है, और इसका परिक्रमण काल, ये फिजिक्स में आप लोगों ने पढ़ा होगा, इसका जो परिक्रमण काल है यानी जो ये आपका क्या करता है, पूरा चक्कर लगा देता है। जैसे पृथ्वी सूर्य का लगाती है 365 दिन लगा दें, 365 दिन 6 घंटे में, ऐसे ही प्यारे बच्चे ये क्या, जैसे इसको लोकेशन पर रखा जाता है, ये पृथ्वी घूम रही है 24 घंटे में एक दिन हो जाएगा, तो इस जगह इसको बने रहने के लिए इस पर मेरे नाखून पर नजर इसको रखनी है, तो इस नाखून पे घूमते घूमते इसको भी तो यहीं घूमना पड़ेगा, 24 घंटे में ये भी घूमता, ठीक है। तो भूतुल्यकालिक उपग्रह, सर जी जूम कर दो, क्लियर नहीं दिख रहा है, ये लो, 36,000 किलोमीटर। दीर्घवृत्तीय मोनालिया कक्षा, लॉन्ग एलिप्टिकल मोनालिया ऑर्बिट जो है, इसकी ऊंचाई कितनी होती है पूछा जाएगा। दीर्घवृत्तीय, दीर्घवृत्तीय मोलनिया कक्षा जो है आपकी, मोलनिया कक्षा, ये कितनी ऊंचाई होती है, 39,834। और किससे ऊपर है ये, भूतुल्यकालिक से ऊपर है।
ठीक है, जियो स्टेशनरी, ठीक है, कोई दिक्कत? आगे फटाफट से आएंगे। यही है सिराज अहमद जो जियो सिंक्रोनस मैंने मेरे दोस्त आपको बताया है। सैटेलाइट टकराता नहीं होगा सर? नहीं प्यारे बच्चे, उसके लिए कोऑर्डिनेशंस तय होते हैं, टकरा नहीं सकता है, बिल्कुल नहीं टकराएगा। <laughs> रिंकू बघेल मेरे दोस्त, लव you to. आगे आएंगे। गुरुजी युद्ध अभ्यास की कक्षा भी आपको देना है 2022 की भारत के साथ। अरे प्यारे बच्चे, वो करंट अफेयर्स का टॉपिक है, करंट्स के टॉपिक्स को स्टेटिक में तब्दील मत करो। <laughs> कभी उनको स्टेटिक बना दो आप तो ऐसे कैसे बात बनेगी, फिर कोई बच्चा कहने लग जाएगा जी एक ट्रिग्नोमेट्री क्लास भी करवा दो, ऐसा ना करें। अंतरिक्ष अभियान, अंतरिक्ष अभियान की बात आती है प्यारे बच्चे, उसमें है आपका भारत के अभियान में हम बात करेंगे और भी बात करेंगे। चंद्रयान वन, ये भारत का पहला मिशन, और दुनिया का क्या था? दुनिया का <clears throat> ये अड़सठवां था। दुनिया का क्या था? ये अड़सठवां था। अच्छा, भारत चंद्रमा पर, याद रख लेना प्यारे बच्चे। अब दुनिया में सबसे पहले कौन गया था? तो पहला चंद्र अभियान किया है यूएसएसआर ने 1959 में। दुनिया में सबसे पहले चंद्रमा पर जो अभियान किया है वो किसने किया है? वो किया है आपका यूएसएसआर ने। कब किया? 1959 में। भारत छठा देश बना चंद्रमा पर पहुंचने वाला। किसके बाद में? अच्छा, भारत की तरफ से अभी आदमी गया है चंद्रमा पर, यस और नो बोलेंगे। अमेरिका, यूरोपियन यूनियन, रूस, जापान और चीन के बाद। ठीक है, एक बार मुझे बताएं यूरोप यूनियन में कितने देश मैंने आपको बताए थे? फटाफट से बताएंगे। यूरोपियन यूनियन में कितने देश मैंने आपको बताए थे? बताएंगे संदीप, एक बार उत्तर देंगे। वेरी गुड। सत्ताईस नहीं दोस्त यार, गलत बात बोल रहे, कुछ बच्चे तीस बता रहे हैं। सत्ताईस वालों के फेवर में मैं नहीं हूँ। देश और बताया ना मैंने आपको, क्रोएशिया क्यों भूल जाते हैं आप? क्रोएशिया बताया था ना, यस और नो क्यों भूलते हैं? <clears throat> अच्छा, ये चंद्रयान जो हमारा हुआ ये कब हुआ? आपका 2008 में मिशन हुआ। किससे भेजा गया हमने? ये भेजा हमने पीएसएलवी से, पीएसएलवी सी इलेवन से भेजा गया।
किससे भेजा गया? P S L V C eleven से भेजा गया। और कहां से? हरिकोटा से। हरिकोटा समझ गए? अब मुझे बताओ हरिकोटा किस स्टेट में है? आप कहेंगे भैया जी आंध्र प्रदेश में है। तो 2008 में भेजा गया है। पी एस एल वी आपका क्या बोलेंगे, P S L V C eleven से भेजा गया है। कोई दिक्कत इस बात में? और भारत छठा देश बना था। कौन सा देश बना था? अपने चंद्रयान को सफल बना करके भारत छठा देश बना और विश्व का अड़सठवां। सबसे पहला देश कौन है? तो ये मानव मुक्त है, मानव युक्त नहीं है, क्योंकि अगर चंद्रमा की बात अगर हम करें तो व्यक्ति किसने पहुंचाया वहां सबसे पहले? वो यूएसए की उपलब्धि है। वो किसकी? वो अमेरिका की उपलब्धि है। चंद्रयान सेकंड 22 जुलाई 2019, ठीक है, 22 जुलाई 2019, ये किससे भेजा गया? जीएसएलवी एम के थर्ड। ये लॉन्च व्हीकल है, उस व्हीकल का नाम जो लॉन्च करता है, जो लेके जाता है इसको, फिर वो खुद टूट टूट के इधर उधर गिरता रहता है। ठीक है, आगे आएंगे। और जीएसएलवी जो एम के थर्ड है, ठीक है, उसमें क्या था? एक तो लैंडर था और एक रोवर था, प्रज्ञान। इस घटना के बारे में जानते हैं आपने, के सिवान जी के आंसू देखे होंगे जब मोदी जी ने उनको गला लगाया। कोई नहीं, फेलियर हो जाता है जिंदगी में, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम आगे कामयाब नहीं होंगे। हमको हमेशा होप रखनी चाहिए। ठीक है, कोई दिक्कत? आगे देखिए, चंद्रयान थ्री 2023 में लॉन्च होगा। चंद्रयान थ्री कब लॉन्च होगा? 2023 में लॉन्च होगा। मेरे प्यारे गुरुदेव, मनोरथ का संधि विच्छेद बता दो। अभी थोड़ी देर पहले तुम डिफेंस भाई, थोड़ी देर पहले आप लिख रहे थे I love you Manju Yaduvanshi, अभी आप मनोरथ का संधि विच्छेद पूछ रहे हो। क्या बोलूं मैं तुम्हें, मुझे डाउट हो रहा है तुम्हारे ऊपर। थोड़ी देर बाद तुम कुछ और पूछ सकते हो, इसलिए रहने दो, पढ़ाई पे ध्यान लगाओ। आ जाओ। मंगल मिशन, अगर हम भारत के मंगल मिशन की बात करते हैं तो मंगलयान वन को भेजा गया था आपका प्यारे बच्चे 5 नवंबर 2013 को, और 24 सितंबर दो हज़ार तेरह, चौबीस चौदह को वो पहुंच गया था। क्या बोलेंगे? भेजा कब गया? 5 नवंबर 2013 को और 24 सितंबर 2014 को भेजा गया।
तो दिक्कत? आगे आएंगे। पहले प्रयास में मंगल पर पहुंचने वाला विश्व का पहला देश कौन सा है? वो अपना देश भारत है। पहले ही प्रयास में मंगल पर पहुंचने वाला देश। तो और मंगल मिशन कब हुआ हमारा, कब पहुंचा था ये? 2014 में, समझ रहे हो? 2013 में लॉन्च कर दिया गया, पहुंचा अगले साल। पहुंचा कब? अगले साल पहुंचा। किससे भेजा गया था ये? पीएसएलवी। ये लॉन्च व्हीकल बड़े पूछे जाते हैं आपसे। ऐसा हो सकता है कि कॉमन परीक्षाओं में नहीं पूछता, लेकिन जब टेक की बात आती है, जब कभी आप यूपीएससी के लिए देंगे साइंस एंड टेक में, तो साइंस एंड टेक में सबसे महत्वपूर्ण पार्ट एक होता है आपका यही लॉन्च व्हीकल्स, तब वहां से प्रश्न बनते हैं। और एसएससी ने भी कई बार आपका लॉन्च व्हीकल से क्वेश्चन पूछे। पीएसएलवी सी ट्वेंटी फाइव द्वारा भेजा गया, सेंट बाय सोवियत संघ, नासा, यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी के बाद ये चौथा देश बना। क्या बोलेंगे? यानी अब से पहले जो मंगल पर जा चुके हैं वो यूएसएसआर कामयाब था, नासा भेज चुकी, ईयू यूरोपियन यूनियन भेज चुकी, और हम चौथे बने, लेकिन हमने पहले ही प्रयास में कर दिखाया। जैसे आप में से बहुत सारे बच्चे पहले ही प्रयास में SSC CGL पास कर जाते, ठीक है। ऐसे ही हमने पहले प्रयास में क्या कर दिया, आपका मंगल मिशन को पा लिया। मंगलयान टू कब भेजा जाएगा भैया? इंपॉर्टेंट है, मंगलयान टू भेजा जाएगा 2024 में। कब भेजा जाएगा? 2024 में भेजा जाएगा। सर मोटिवेशन की जरूरत है, ये वो, प्यारे बच्चे पढ़ लो प्लीज। सर डीआरडीओ पूछा था, डीआरडीओ भी आएगा, सब कुछ आएगा, आप ध्यान से पढ़ो तो सही। इसरो के आगामी कार्यक्रम जो आने वाले हैं, ये मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है, बड़े ध्यान से देखना। सूर्य का अध्ययन करने के लिए जो आदित्य एल वन, भारत का पहला सूर्य के लिए जो अंतरिक्ष मिशन है, तो सूर्य का अध्ययन करने के लिए भारत का कौन सा मिशन है, ये हमेशा याद रखेंगे। कौन सा मिशन है प्यारे बच्चे? आप कहेंगे भैया सूर्य का अध्ययन करने के लिए आदित्य एल वन है जो स्टडी करेगा। गगनयान ये इसरो का पहला मानव युक्त मिशन होगा, इसरो का पहला, ठीक है। अगर हम बात करें, क्योंकि अभी क्या हमने इंसान को भेजा नहीं, ये पहला मानव युक्त मिशन है हमारा। क्या बोलेंगे? निशार। तो देखो एन से याद रख लेना क्या आपका नासा, और I S बोले तो इसरो, एन आई एस इससे मिलकर के बना है निशार। निसार मिशन किसका है? नासा और इसरो का एक साथ है। क्यों कर रहे हैं जी एक साथ?
एक साथ इसीलिए है क्योंकि इनका प्रमुख उद्देश्य है हर बारहवें दिन पृथ्वी को स्कैन करना। किसको स्कैन करेंगे? तो पृथ्वी का अध्ययन करने के लिए। तो आपसे कभी भी पूछा है पृथ्वी की भौगोलिक संरचना, जो उसकी जियोग्राफिकल प्यारे बच्चे स्थिति है, उसको स्कैन करने के लिए कौन से दिन? बारहवें दिन। नासा के अन्य मिशन की बात करें, अभी बहुत चर्चित रहा आर्टेमिशन वन। कौन सा? आर्टेमिशन वन, मानव रहित मिशन। इसके तहत 2024 में 2024 में चंद्रमा पर पहली महिला पहुंचने की तैयारी, यानी चंद्रमा पर व्यक्ति। तो किनको लेके जाएंगे? महिला को। अच्छा आप बताएं चंद्रमा पर पहुंचने वाले दूसरे व्यक्ति कौन है? फटाफट से चंद्रमा पर पहुंचने वाले दूसरे व्यक्ति कौन है? आप आंसर करेंगे एक बार। ये क्यों आप कर रहे हैं डिलीट मैसेज दिखाओ सर, आप अच्छे नहीं हो, रिप्लाई नहीं देते, फिर तुमने इनको ब्लॉक कर दिया। <laughs> बड़ा चैटिंग नहीं है ये। <laughs> हम लोग चैट करने के लिए नहीं है, आपस में बात करें। रियली सॉरी जाकिर सर डलवा देंगे भाई, ठीक है सर जी, डलवा देंगे, कोई दिक्कत। तो पहली महिला पहुंचाने की तैयारी चंद्रमा पर। और एक जूनो है, जूनो क्या है? बृहस्पति के अध्ययन के लिए नासा का मिशन है। जूनो जो मिशन नासा ने किया है तो वो किस ग्रह के लिए है? वो जुपिटर के लिए है, ठीक है। क्या बोलेंगे किसकी वजह से, किसके लिए किया गया उसको? जुपिटर के लिए किया गया है, ठीक है। बहुत बढ़िया, बहुत सारे बच्चों का आंसर आया। गोपाल कृष्णा जी कह रहे हैं Buzz Aldrin, very good, Aldrin Aldrin, बहुत ठीक आंसर। आगे आएंगे। अब आते हैं हम प्रक्षेपण यान प्रौद्योगिकी पर। एक तो मैंने हाइट बताया आपको, एक रॉकेट का अपना वेट भी होता है ना, तो वेट कितना लेके जाएगा। लॉन्च व्हीकल टेक्नोलॉजी, एक होती है एसएलवी। बड़े ध्यान से देखिए, इनकी फुल फॉर्म भी पूछी जाती है और आपको ये समझना चाहिए। SLV satellite launch vehicle, spelling लगा लेना L A U N C H, सौ से दो सौ के जी अगर इतना वेट है। ESLV augmented satellite launch vehicle साढ़े तीन सौ से छह सौ के जी है, ठीक है। और इससे ज्यादा का पंद्रह सौ के जी तक का आपको भेजना है तो पीएसएलवी से भेजेंगे, polar satellite launch vehicle PSLV. GSLV बहुत बड़े रॉकेट को भेजने के लिए, जियो स्टेशनरी और सिंक्रोनाइज, ठीक है, या geo synchronous satellite launch vehicle भी हम इसको कहते हैं। कोई दिक्कत, कोई परेशानी? आगे चलें। अब आते हैं हम किस पर? बार्क पर। बार्क सुना है आपने? नहीं सुना है तो सुने।
BARC, Bhabha atomic research centre. इनसे भैया जी किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं? इनकी फाउंडेशन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं प्यारे बच्चे, ठीक है। तो बार्क, बार्क का होता है आपका ट्राम्बे, कहां पर है? ट्राम्बे में। इसको बोलते हैं भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर। इसका पुराना नाम परमाणु ऊर्जा संस्थान था, क्या बोलेंगे? एटॉमिक एनर्जी इंस्टीट्यूट था ये 1957, इसको जब स्थापित किया गया था 1957 में एटॉमिक एनर्जी इंस्टीट्यूट के नाम से। लेकिन फिर 10 साल के बाद 1967 में इसका क्या नाम कर दिया गया? बार्क कर दिया गया, ठीक है। गुरुजी एक बार कंफर्म कर दीजिए आप कौन कौन से टॉपिक कराएंगे। ठीक है, मैं कल की क्लास में आपको एक स्लाइड लगवा देता हूँ कि हम अभी कौन कौन से टॉपिक पढ़ेंगे आने वाले दिन में, और उसके अलावा आपको कुछ लगता है ताकि आपको लगे कि भाई एक छोटा मोटा टॉपिक इधर उधर आप मेरे भरोसे हो कि वो मैं आपको पढ़ाऊंगा, आप उसको फिर आपको लगता है कि आप उसको पढ़ सकते हैं। अदरवाइज मुझे जो आपको डिलीवर करना है वो मैं कर दूंगा सारी चीज़। ओके, बहुत अच्छा एक सजेशन दिया है उपेंद्र कुमार कौरव जी ने, too much thank you. Indira Gandhi परमाणु अनुसंधान केंद्र स्थापना कब हुई है? 1971। इसी बार एसएससी जेई ने पूछा है। Indira Gandhi centre for atomic research ये कहां पर स्थित है? ये कलपक्कम तमिलनाडु में स्थित है। ओके, राजा रमन्ना प्रगति प्रौद्योगिक केंद्र, तो क्या बोलेंगे आप? कहेंगे आर आर कैट बोलते हैं इसको जी। 1984 में स्थापित किया गया इंदौर में। कहां पर? इंदौर में, ठीक है। डीआरडीओ बहुत पूछा जाता है कि डीआरडीओ का हेडक्वार्टर भी पूछा जाता है और कब इसको फाउंड किया गया, कब इस्टेब्लिश इसको किया गया, तो defence research and development organisation. तो डिफेंस रिसर्च से मतलब समझते हैं। अब आप यहां पर एक बात देखेंगे कि जो इसरो है, इसरो कैसे काम देख रहा है? हमारे स्पेस के काम, जो अंतरिक्ष संबंधी काम है वो सब कौन कर रहा है? इसरो। और बाकी डिफेंस से रिलेटेड जो आपके मिसाइल हैं या रक्षा संबंधी जितनी भी चीजें हैं वो कौन करता है? डीआरडीओ। डीआरडीओ फॉर डिफेंस, रक्षा के लिए, defence research and development organisation. Abdul Kalam ji ISRO में थे या डीआरडीओ में, बताएंगे एक बार। बहुत बढ़िया कुशल, बहुत शानदार। अब्दुल कलाम जी इसरो में थे या डीआरडीओ में? मेहनत करो भाई, मेहनत करो आगे। देखो मैं आपको एक छोटी चीज़ बात बोलता हूँ, जो बच्चे सिलेक्शन में रह जाते हैं, परेशान होना एकदम ठीक बात है, हम इतने प्रैक्टिकल नहीं हो सकते कि हम परेशान ना हो। ये तो कहने की बात है, मैं तुमसे ये भी नहीं कह सकता कि भाई तुम दुख मनाओ। तो दुख होना चाहिए, दुखी होना चाहिए अपनी असफलता पे थोड़ा, वो भी ज़रूरी है। दुखी नहीं होगे तो कैसे बात बनेगी, फिर सफलता के मायने समझ में नहीं आएंगे। दरअसल में एक बार एक राजा था, और राजा को भगवान जी ने दर्शन दे दिए। सुनना तुम, मोरल ऑफ द स्टोरी क्या है, अपना आइडिया लगाना खुद। तो भगवान जी ने दर्शन दे दिए राजा को। राजा बड़ा ईमानदार था, अपनी जनता के लिए लॉयल था। उसने जनता से बोला, जनता से नहीं बोला सॉरी, भगवान जी से उसने बोला कि आप जो दर्शन है वो मेरी जनता को भी दे दो। राजा ने तो बड़ी मतलब मिलने के लिए तपस्या की थी, एक तप किया था कि भगवान उनको मिले। जैसा आप में से बहुत सारे दोस्त सिलेक्शन के लिए तप करते हो कि आपको सिलेक्शन मिले। राजा को तो मिल गया सिलेक्शन, लेकिन राजा चाह रहा है कि प्रजा को भी मिले। मुझे क्यों नहीं मिला, किसी और को क्यों मिला, या मेरी प्रजा को क्यों नहीं मिला, या मुझको ही क्यों मिला। राजा ने बोला नहीं जी, मेरी प्रजा को भी आप दर्शन देना। राजा ने बोला ठीक है, सुबह पर्वत पर मिलेंगे, बैठे हुए तुम अपनी सारी जितनी भी जनता है उसको ले आना। तो भैया सुबह राजा ने मुनादी करवा दी, घोषणा करवा दी कि भाई सुबह आपको वहाँ मिलेंगे और वहाँ चल के, के सबको दर्शन करने। पूरी भीड़ तमाम जितनी थी जनता वो लाइन लगा करके चल दी। अब लाइन लगा करके चल दी तो थोड़ी दूर चलने के बाद में एक तांबे के सिक्के का ढेर एकदम से प्रकट हो गया। पचास परसेंट जनता उस तांबे के सिक्के ढेर की तरफ भाग गई। राजा ने बोला यार तुम मूर्ख लोग हो, मैं तुम्हें भगवान से मिलाने जा रहा हूँ, तुम कहाँ तांबे के चक्कर में पड़ रहे हो। लोगों ने बोला कि भगवान तो मिल जाएंगे बाद में। आगे चल के फिर ऐसी चांदी का ढेर मिला, पच्चीस परसेंट और गए। एक सोने का ढेर मिला, बाकी पच्चीस परसेंट गए। राजा के साथ बची रानी। राजा और रानी चल रहे हैं उधर। राजा सोच रहा है जनता कैसी है, जो पाने की चीज़ है मतलब उसके लिए ये डायरेक्ट उस पर फोकस नहीं कर रहे हैं कि जो टारगेट है जिसके लिए चले थे। सोचा था कि भगवान जी को देखने चलेंगे, लेकिन बीच मार्ग में कुछ ऐसी चीजें आई जिनको देख करके अट्रैक्ट हो गए। जैसे तैयारी करता हुआ कोई लड़का होता है, किसी का हाय हेलो के मैसेज पे उसे लगता है कि वो सारे सपने देख करके सारे वादे भी करता है, और वो उसको ये भी बताता मैं ये करूंगा तुम्हारे लिए, मैं ये करूंगा। ये बीच रास्ते की कहानियां हैं। आपका फोकस कहाँ होना चाहिए? उस पर्वत पर। रानी बची, राजा ने बोला यार देखा कितनी मूर्ख। उसने बोला होगा बाबू देखे सब लोग कैसे हैं। इतने में एक हीरे का ढेर प्रकट होता है और रानी भी गायब। अब भैया रानी गायब तो राजा बचा। राजा के पास राजा पहुंचा भगवान जी के पास में। भगवान जी ने बोला भाई कहाँ है प्रजा, जो लोग इतने लोग इतने लोगों की भीड़ थी जो मुझे पाना चाह रहे थे, I am a selection.
I am a zenith, I am a target. बहुत सारे लोग मुझको पाना चाह रहे थे, वो लोग मुझ तक पहुंचे क्यों नहीं? बड़ा रोया राजा, बोला मैं समझ गया मूल कारण क्या है कि लोग लेट क्यों हो जाते हैं पहुंचने में, लोग भटकते क्यों हैं, ये मंजिल सब लोगों को क्यों नहीं मिलती है, भगवान सब लोगों को क्यों नहीं मिलते हैं। ये सब एक ही फंडा काम करता है कि आप अपनी तैयारी के दौरान, आप अपनी तैयारी के दौरान प्यारे बच्चे मोहित कहाँ पर होते हैं अपने अध्ययन के अलावा, ये सारी चीज़ें इंपैक्ट करती हैं। ठीक है, आएंगे। तो डीआरडीओ की अगर हम बात कर रहे थे प्यारे बच्चे, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ, ठीक है, HAL Hindustan aeronautics limited, 30 दिसंबर 1940 इसकी स्थापना हुई है और हेडक्वार्टर कहाँ है इसका प्यारे बच्चे? बंगलुरु में है। ठीक है, तो इसमें मैं आपसे बोलूं बार्क 1967 इसका नाम हुआ, लेकिन स्थापना इसकी एईआई एटॉमिक एनर्जी इंस्टीट्यूट के नाम से 1957 में ही हो गई थी। इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र, Indira Gandhi centre for atomic research 1971, Raja Ramanna centre for advance technology 1984। भाई सर जी रानी कहाँ गई? बेटा तुम सिलेक्शन नहीं हुआ ना तुम्हारा, और कुछ लड़कियां मेरी इस बात से चिढ़ जाएंगी, मैं तुम्हें बता रहा हूँ अभी, ये तुम्हारे लिए मोटिवेशन है, ऐसा ऐसा होता नहीं है। लड़की हीरे से, मैंने सुना था कहीं किसका शायद सुशांत सिंह राजपूत जी का डायलॉग था, लड़की हीरो से ज़्यादा हीरे को प्यार करती है। तो तुम सोच लेना, तुम हीरो कब हो, तुम्हें कहीं वहाँ साउथ की मूवी में रोल तो मिलने वाला है नहीं, मतलब तुम में से कोई बुरा भी होगा तो इतना बुरा नहीं होगा कि बाहुबली जैसे वो काल के ही जैसा भी कोई हो कि वो रोल भी तुमको दिया जाए। ना तुम हीरो में हो ना तुम विलेन की कैटेगरी में हो। तो ये जो मीडियम वाले हैं ना, इनके पास ये सरकारी नौकरी एकमात्र विकल्प है। तो ऐसा होता है, तो तुम इस बात को याद रख लेना, और नहीं तो तुम्हें रियलाइज होगा कुछ टाइम के बाद में। <laughs> आगे आएंगे। होमी जहांगीर भाभा, होमी जहांगीर भाभा, इनका एक जीवन है 1909 से 1966 तक का। बड़े महान व्यक्ति हैं और आज की जो युवा पीढ़ी है नाम भी लेना पसंद नहीं करते। आप देखें देश में अब्दुल कलाम जी का नाम बड़े जोर शोर से लिया जाता है, बड़ी अच्छी बात है। भारत में उन्होंने डीआरडीओ में एक रक्षा विभाग में काम किया और रक्षा विभाग में काम करते हुए ये वो व्यक्ति है हमारे देश के जिन्होंने उतना ही पार्ट प्ले किया है जितना अब्दुल कलाम जी का स्पेस कार्यक्रम में। लेकिन हमारी युवा पीढ़ी इनका नाम बहुत कम लेती है। होमी जहांगीर भाभा, इनकी जान गई है, देश के लिए इनकी जान गई है, नो डाउट। इन्हीं का स्टेटमेंट था, नासा के बोलते हैं इनके खिलाफत हुई, उन्होंने बोला मैं भारत के चारों तरफ एक परमाणु दीवार, ऐसी सेफ्टी वॉल विकसित करूंगा जो भारत को किसी प्रकार के परमाणु हमले से बचाएगी, और इनका लोहा सारा नासा मानता था।
ये किसके जनक है? भारतीय परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम के, father of Indian atomic energy programme. तो इतनी रेस्पेक्ट इनकी भी बनती है, इतनी ही रेस्पेक्ट किसकी बनती है? विक्रम साराभाई जी की भी बनती है। ये सब वो लोग हैं, ऐसे हमारे हजारों वैज्ञानिक हैं जो दिन रात परिश्रम करते हैं, ना इनको खाने का पता होता है, ना इनको पहनने का पता होता है, और वैज्ञानिक ऐसे ही होते हैं, वो डिजर्व करते हैं टू मच रेस्पेक्ट। नंबी नारायण के साथ आपने देखा गवर्नमेंट ने क्या किया, आप चलते हुए फर्जी जासूसी का आरोप उन पर लगाए गए, वो तो उन सब चीज़ों से आप परिचित हैं। तो मेरा मानना यह है कि वो जो आदमी जो रेस्पेक्ट को डिजर्व करता है उसको सबसे ज़्यादा मिलनी चाहिए। एक ऑनलाइन टीचर से कहीं ज़्यादा आपके दिल में वो भाव उन व्यक्तियों के लिए होना चाहिए जिन्होंने समर्पण किया अपनी सारी चीज़ों को देश के लिए, किसी इंडिविजुअल के लिए नहीं, क्योंकि उसमें उनका कोई लालच नहीं था। मेरा लालच हो सकता है आपको पढ़ाने में, आपका लालच है एक कि आपको शायद कल नौकरी मिलेगी, सब कुछ बढ़िया होगा, छोटे छोटे लालच। लेकिन देश के प्रति समर्पण एक ऐसी चीज़ है जिसमें कोई लालच निहित नहीं होता है, छुपा ही नहीं होता। आगे बात करेंगे परमाणु ऊर्जा आयोग का गठन 1948। इसलिए तो हम अब्दुल कलाम जी को पूजते हैं क्योंकि उनका समर्पण क्या है देश के लिए, एवरीथिंग फॉर द कंट्री. परमाणु ऊर्जा आयोग का गठन 1948 में किसने किया था? ये होमी जहांगीर भाभा ने ही किया था। और पहले अध्यक्ष कौन बने थे परमाणु ऊर्जा आयोग के? होमी जहांगीर भाभा खुद थे, ठीक है। और वर्तमान में कौन है प्यारे बच्चे? वो के एन व्यास हैं। कौन है वो? के एन व्यास है। भारत के परमाणु परीक्षण कॉमन चीज है, आज भी पूछे जाते हैं। पहला परमाणु परीक्षण हमने कब किया था? 18 मई 1974। और इस 18 मई 1974 में एक चीज आती है प्यारे बच्चे, मुझे बताएंगे सीटीबीटी क्या होता है? सीटीबीटी कितने बच्चे जानते हैं वो थम्स अप करें। सर ब्यास का मतलब, मतलब क्या? व्यक्ति का नाम है बेटा, वो ब्यास नदी के नाम पर उन्होंने रख रखा होगा, बोलेंगे भाई। सीटीबीटी का पूरा नाम एक बार आप लोग बताएंगे। तो मैं अगर बात करूं भारत के परमाणु परीक्षण 18 मई 1974 को हुआ है पहला, और सीटीबीटी कहीं यहां साइड में लिख लेना आप, वो मैं समझा देता हूं। कॉम्प्रीहेंसिव, भारत ने तो साइन ही नहीं किए, कॉम्प्रीहेंसिव टेस्ट बैन ट्रीटी, यानी जो परमाणु परीक्षण है उन पर किसी प्रकार का परमाणु प्रसार कि भाई आप हथियार के लिए परमाणु चीज़ों का, एटॉमिक चीज़ों का प्रयोग नहीं करेंगे। ये कब की है प्यारे बच्चे? तो याद रख लेना ये 24 सितंबर 1996 की है, जिसपे इकहत्तर कंट्रीज के साइन है। इकहत्तर देशों ने क्या किए हैं, अपने हस्ताक्षर किए हैं। तो सीटीबीटी भी परमाणु ऊर्जा संबंधित है, इसलिए याद रखें। तो 18 मई 1974 भारत ने किया पोखरण में, इसको किस नाम से जानते हैं हम? स्माइलिंग बुद्धा के नाम से। कितना परमाणु प्रयोग हमने किया था? 12 किलोटन। पोखरण कहाँ पड़ता है, किस स्टेट में है? राजस्थान में है। क्या बोलेंगे? राजस्थान में। और बड़ा मतलब खोदा गया था यहाँ पर, ऐसे प्याज को लगाया गया अंदर जमीन में। प्याज बहुत महंगी हो गई थी क्योंकि प्याज आपने देखा होगा मजदूर रोटी, गर्मी में रोटी प्याज से खा लेता है, प्याज मतलब गर्मी शांत कर देती है, तो हीट एब्जॉर्ब कर लेती है। बहुत सारी प्याज खोदी गई, पूरे भारत से मंगा मंगा करके गाड़ी गई प्याज को, ऐसे टेस्ट हुआ एक पोखरण में। दूसरा कब हुआ है प्यारे बच्चे? कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट बैन ट्रीटी। दूसरा हुआ आपका 11 मई 13 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे पोखरण में, और इसका नाम दिया गया शक्ति 98, राजस्थान में ही हुआ। पहला वाला हुआ जब इंदिरा गांधी जी थी, इंदिरा गांधी जी देश की प्रधानमंत्री थी, और ये दूसरा वाला कौन प्रधानमंत्री थे? तब यहाँ अटल बिहारी वाजपेयी जी प्रधानमंत्री। ठीक है, आगे देखेंगे। ये पांच प्रयोग हमने यहां पर किए, एक 43 किलोटन, 15, 0.2, 0.3, 0.5। ठीक है, आगे आएंगे। पूछा जाता है इनको किस नाम से जाना जाता है? भारतीय प्रक्षेपास्त्र कार्यक्रम। ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए कि integrated guided missile development programme की स्थापना कब हुई है? उन्नीस सौ तिरासी में हुई, 1983 में हुई। Missile man of India APJ Abdul Kalam ji को कहते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इस बात में भी, एपीजे अब्दुल कलाम जी। अब आते हैं हम भारत की मिसाइल पर प्यारे बच्चे। पृथ्वी मिसाइल, अब आपको ये रेंज नहीं पता करनी है ना, रेंज आपसे कभी पूछी जाएगी। पृथ्वी किस प्रकार की मिसाइल है? जमीन से जमीन, सिंपल एक फैक्ट। क्या बोलेंगे? जमीन से जमीन। त्रिशूल मिसाइल कैसी है? त्रिशूल जमीन से हवा। ठीक है, अब मिसाइल के हम अगर प्रकार की बात करते हैं तो यहां पर एक चीज लिखी हुई है मिसाइल के प्रकार, ये दिख रहा है आप लोगों को नहीं?
मैं आपको बता देता हूं, बोल के बताता हूं, यहाँ क्रूज मिसाइल लिखी हुई है और यहाँ बैलिस्टिक। क्रूज और बैलिस्टिक मिसाइल का ये अंतर है, बैलिस्टिक मिसाइल मतलब बहुत बड़े साइज के, बहुत बड़े आपके आ, बोले तो विस्फोटक को ले जाने के लिए इस्तेमाल होती है, बहुत भारी, वैसे बैलिस्टिक वैसे भारी, ऐसे याद कर लो। क्रूज मिसाइल छोटे वेपन लेके जाती है, छोटा परमाणु हथियार लेके जाती है और जमीन से बहुत ज्यादा उठ के नहीं चलती है। क्रूज, क्रूज आपने देखा होगा, सेवरले कंपनी की गाड़ी आती थी क्रूज, जो बच्चे जानते होंगे। क्रूज मतलब नीचे चलना, ठीक है। क्रूज मिसाइल छिप करके भी चली जाती है क्योंकि बहुत ऊंची नहीं है, लेकिन बैलिस्टिक मिसाइल इतनी ऊंची उड़ के जाती है कि आपका बोलते हैं ना उसको प्रक्षेप है, हाइपरबोला पे वो जाती हुई, ऐसे दो तरह के पथ होते हैं उसके, ट्रेजेक्टरी मोशन भी होता है उसका, तो वो छिप नहीं पाती है, उसका इतना बड़ा साइज होता है वो दिख जाती है। तो ये क्रूज मिसाइल जो चलती है जेट इंजन, मैं बोल के बता रहा हूँ, और बैलिस्टिक मिसाइल ये रॉकेट इंजन से ऑपरेट होती है। और ये मिसाइल तीन प्रकार बताए गए हैं, एक बार शायद आप लोगों को अब दिख जाए, इसको सीन टू पे दिखाना भी है नवीन, सीन टू पे दिखाना है। अभी बताना प्यारे दोस्त, आपको एक बार दिखेगा या नहीं दिखेगा। एक मैक से कम स्पीड, हाइपरसोनिक एक मैक से ज़्यादा पे होती है, सुपरसोनिक पाँच मैक से ज़्यादा होती है। अब ये मैक क्या है, हटा देंगे। अब ये मैक क्या है तो आप ध्वनि की गति बताएंगे एक बार मुझे। लाप्लास ने कितनी बताई थी, आप लोग साइंस में पढ़ते होंगे तो आप पढ़ते होंगे जी, ध्वनि की जो गति है वो 332 मीटर प्रति सेकंड बताई थी लाप्लास ने, ऐसे ही है ना। तो उसी का मल्टीप्लिकेशन है। अगर पांच मैक लिखा हुआ है तो 332 गुणा पांच इतनी स्पीड हो गई। 332 गुणा पांच कितना हो जाएगा, 1660 है, तीन सौ पंद्रह सौ और हाँ 1660 मीटर प्रति सेकंड स्पीड हो गई पांच मैक। दो मैक देखो, अब तुम तीन मैक देखो, 332 से मल्टीप्लाई कर लो, ठीक है। आगे त्रिशूल समझ गए, जमीन से हवा, आकाश जमीन से हवा, आकाश मिसाइल, इनकी रेंज लिखी हुई है, आपसे कभी नहीं पूछी जाएंगी। अग्नि मिसाइल ये जमीन से जमीन, ये हमारा वो एक बेहतरीन रक्षा तंत्र है, ये वो बेहतरीन रक्षा तंत्र है जो तैयार करता है हमको। और मैं एक होमवर्क के लिए क्वेश्चन दूंगा आपको, बड़ा इंपॉर्टेंट है। अग्नि वन मिसाइल, अग्नि टू, अग्नि थ्री, अग्नि फोर, अग्नि फाइव, पांच हजार किलोमीटर रेंज दिखाई जाती है। और कोई भी देश अपनी मिसाइल की रेंज कम ही बताता है, क्योंकि फिर उस पर बहुत सारे बैन का, इन सब का खतरा होता है। कम दिखाएगा नहीं तो फिर और बाकी देश चौकन्ने होंगे, उसके प्रति सतर्क रहेंगे, अपना डिफेंस उसी हिसाब से करेंगे। कोई भी देश अपनी मिसाइल की मारक क्षमता कम ही दिखाता है, ठीक है।
कितने प्रकार की बोलेंगे अग्नि मिसाइल है हमारे पास? पांच वेरिएंट। कितने? पांच वेरिएंट, ठीक है। प्रधान म्यूजिक बार बार ना लिखें प्यारे बच्चे, जब बोल दिया तो उसको देखें। नाग क्या है? ये टैंक रोधी मिसाइल है। टैंक आते हैं ना आर्मी के टैंक, उनको फोड़ने के लिए, ठीक है। किसको? उनको फोड़ने के लिए। धनुष क्या है? जमीन से जमीन। धनुष मिसाइल क्या करते हैं कि जमीन से जमीन, ऐसे समझे मतलब अपने कोई आप लॉजिक बना ले कि व्यक्ति धनुष चलाता है तो जमीन पर है कि जमीन वाले को ही मारता, ठीक है, आदमी को मारा, आदमी हवा में थोड़ी होगा। सागरिका ये पनडुब्बी से छोड़ी जाती है मिसाइल, देख रहे हैं अर्थ कहां से? पानी से छोड़ी जाएगी और फिर ये टारगेट कर लेगी अपना जो टारगेट इसको दिया जाएगा। सागरिका सागर में यानी पनडुब्बी से छोड़ी जाने वाली कौन सी है? सागरिका है। अस्त्र क्या करती है? हवा से हवा में, ठीक है, आप फाइटर प्लेन में है, दूसरे फाइटर प्लेन को ऐसे अस्त्र बोलेंगे क्या आपका? हवा से हवा में। ब्रह्मोस मिसाइल नाम सुना है आपने? ब्रह्मोस ये क्या है? भारत और रूस की संयुक्त परियोजना है, क्योंकि भारत की कौन सी नदी? ब्रह्म नदी, यानी कि ब्रह्मपुत्र से, और रूस की कौन सी नदी? मोस्कावा, रूस की मोस्कावा रिवर जो है, इन दोनों से संयुक्त रूप से बनाई गई है। और क्या इसकी सतह से सतह पर यह मार करती है? पूछ लेगा ब्रह्मोस की मारक प्रणाली कैसी है? सतह से वायु, वायु से सतह, सतह से सतह। तो आप क्या बोलोगे? सतह से सतह। ब्रह्मपुत्र सतह से सतह, जमीन से जमीन पर बहती रहती है, ठीक है। 290 किलोमीटर, 290 किलोमीटर। एक बार ये सीन टू पे दिखाएंगे। दो मिनट का टॉपिक है, इसको आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं और आपकी जानकारी के लिए बहुत अच्छा है। देखो यहां पर एयरक्राफ्ट लिखे हुए हैं। एयरक्राफ्ट का मतलब है जैसे सुखोई, ये आप लोगों को दिख रहा है या नहीं दिख रहा है पहले ये बताएं एक बार जल्दी से प्यारे बच्चे थम्स अप करेंगे। ये आपको दिख रहा है अभी नहीं दिख रहा है? क्वालिटी बढ़ा के देखना अपनी, 720 पर क्वालिटी करो और तब बताओ। एलिवेशन को नीचे वाले को छिपा देते हैं, वो वैसे भी महत्वपूर्ण नहीं है। अब बताएंगे एक बार, दिखना चाहिए भैया। अब भी नहीं दिख रहा है तो क्वालिटी बढ़ा के देखना इसको, यहीं पे दिख रहा है। Yes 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 yes. जो सुखोई है वो कहाँ का है? वो रशिया का है, रूस का है, और वो एक फाइटर प्लेन है। आगे लिखा हुआ है फाइटर। चलो और थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
इतना जूम कर लेते हैं, ठीक है, दो तीन बार में दिखा देंगे, अब तो दिख ही जाएगा भाई। अब भी नहीं दिखे तो बेटा फिर चश्मे बनवाओ। सुखोई 300 ये रूस का है और फाइटर प्लेन है। इसका आप स्क्रीनशॉट लेकर के रखिए, लिस्ट को एक बार पढ़ना आप, एक मिनट, परीक्षा के लिए नहीं, बस आपको एटलीस्ट पता होना चाहिए। मिग 21 कहाँ का है? वो सोवियत यूनियन का है, फाइटर प्लेन है। मिराज 2000 किस देश का है? वो फाइटर प्लेन है, फ्रांस का है। जैगुआर कहाँ के हैं? फ्रांस और यूके द्वारा विकसित किए गए, दोनों के द्वारा फाइटर प्लेन है। MiG 21 Soviet Union, Dassault Rafale आपका फ्रांस का है। तेजस कहाँ का है? एच एल, जो एच एल मैंने बताया 1940 वाला हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, इसका बनाया हुआ है। और इल्यूजन 76 बहुत महत्वपूर्ण नहीं है, सोवियत यूनियन। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात आई कि ये सी सत्रह ग्लोब मास्टर जो है, आगे लिखा हुआ है ट्रांसपोर्ट के लिए, फाइटर प्लेन नहीं है। तो बहुत बार पूछा गया है सी सत्रह ग्लोब मास्टर किस देश का एक आपका प्यारे बच्चे मालवाहक जहाज है, तो किसका है? आपका यूएसए का है। सुपर हरक्यूलिस किसका है? ये यूएसए का है। आपका एंटोनोव 32 ये सोवियत संघ का है। बोइंग विमान किस देश का है? ये यूनाइटेड स्टेट्स का है। हॉक विमान किसके हैं? ये आपका यूनाइटेड किंगडम यानी ब्रिटेन के हैं, ठीक है। अच्छा, फिर इसमें प्यारे बच्चे नीचे है, ध्यान से देखना कि एच ए एल किरण की अगर हम बात कर रहे हैं, एच ए एल किरण किसका है? इंडिया का। इधर लिखा हुआ है ट्रेनर, यानी ये ट्रेनिंग में प्रयोग होने वाले जहाज हैं। किसमें? ट्रेनिंग में। किसमें प्रयोग होने वाले? ये ट्रेनिंग में प्रयोग होने वाले जहाज है हमारे। हल्के जहाज देते हैं कि टूट फूट जाए तो कोई दिक्कत ना हो। आगे आएंगे, अब आते हैं आगे। इसमें है फिर ये हेलीकॉप्टर्स। हेलीकॉप्टर आप एक बार देखेंगे, हेलीकॉप्टर में है आपका एच एल रुद्र, ये अटैक हेलीकॉप्टर है भारत का। मिग एम आई थर्टी फाइव ये सोवियत यूनियन का है अटैक हेलीकॉप्टर, उनकी कैटेगरी लिखी हुई है। चिनूक ये युद्ध स्थल पर सामान पहुंचाने के लिए, चिनूक हवाई भी चलती है यूएनएस यूएसए में, और ये हेलीकॉप्टर कहाँ का? यूएसए का। ये युद्धक हेलीकॉप्टर नहीं है, युद्ध नहीं करता, ट्रांसपोर्ट के लिए है सिर्फ, ठीक है। किसके लिए? ट्रांसपोर्ट के लिए। जैसे एम आई ट्वेंटी सिक्स है, एच एल ध्रुव है हमारा, भारत का कौन सा है जो परिवहन हेलीकॉप्टर है? वो एच एल ध्रुव है। एच एल चीता कभी भारत का मत लिखना, एच एल चीता फ्रांस का है, एच एल चेतक कहाँ का है? वो फ्रांस का डेवलपर है। ये ट्रांसपोर्ट हेलीकॉप्टर हैं जो किसमें? ट्रांसपोर्टेशन में काम आते हैं, ठीक है। कोई दिक्कत इतनी बात में? बोलेंगे भाई कोई परेशानी तो अपना बहुत सारा ख्याल आप रखें, बहुत अच्छे से आगे बढ़ते रहें, पढ़ते रहें। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।